mobikwik se loan kaise le। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर आप लोन यहां पर जो है लिमिट ले सकते हैं, साथ ही साथ आप यहां पर लोन भी ले सकते हैं। तो कैसे आपको mobikwik एप्लीकेशन से personal loan के लिए Apply करना है, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे साठ हज़ार रुपये तक का लिमिट आपको जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर मिलेगा, यानी कि एक भी रुपया इंटरेस्ट नहीं देना होगा। साथ ही साथ आप इस एप्लीकेशन से personal loan भी ले सकते हैं। तो कैसे आपको mobikwik से personal loan के लिए Apply करना है, कैसे आपको लोन अमाउंट को बैंक में लेना है, ए टू जेड प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को आपको पूरा वॉच करना है। सबसे पहले हम बात करते हैं इस एप्लीकेशन से आप कितने रुपये तक का लोन ले सकते हैं। तो देखिए mobikwik में आपको दो टाइप का लोन प्रोवाइड किया जाता है। एक आपका mobikwik पे लेटर दिया जाता है जिसमें आपको सिक्सटी थाउजेंड यानी कि साठ हज़ार रुपये तक का लिमिट दिया जाता है, जो कि आपको जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर मिल जाता है, एक भी रुपया इंटरेस्ट नहीं देना पड़ता है। एंड सेकंड नंबर यहाँ पर आपको एक लाख रुपये तक का personal loan भी मिल जाता है। अब देखिए यहाँ पर आपको लोन लेने के लिए क्या करना होगा। सबसे पहले तो आपको गूगल प्ले स्टोर पर आना है, ठीक है। आपको ओपन करना है गूगल प्ले स्टोर और यहाँ पर आपको सर्च करना है mobikwik. ये लिख के आप सर्च करेंगे, आपके सामने mobikwik एप्लीकेशन आ जाएगा। इसको आपको सबसे पहले इंस्टॉल पे क्लिक करके इंस्टॉल कर लेंगे। अब देखिए इसके बारे में अगर आप रीड करना चाहते हैं तो अबाउट द दिस ऐप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप सारा कुछ रीड कर सकते हैं कि इस एप्लीकेशन से कितने रुपये का लोन मिलेगा और बाकी कुछ डिटेल्स आप रीड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल भी बताया गया कि अगर आप mobikwik से पचास हज़ार रुपये का लोन लेते हैं तो आपको जो इंटरेस्ट देना होगा वो सोलह परसेंट, ये लोन के बारे में है, ठीक है। mobikwik पे लेटर आपको उसमें आपको इंटरेस्ट नहीं देना पड़ता है, लेकिन लोन में आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो देखिए पचास हज़ार रुपये का अगर आप लोन लेते हैं सोलह परसेंट के इंटरेस्ट पर बारह महीनों के लिए, तो आपको ईएमआई पर महीना ईएमआई देना होगा चार हज़ार पाँच सौ सैंतीस रुपये, यानी कि आपको पचास हज़ार रुपये के लोन में पचपन हज़ार चार सौ चौवालीस रुपये रिपेमेंट करना होगा, ठीक है। एंड ये बेस्ट एप्लीकेशन है, ये आपको mobikwik जो एप्लीकेशन है इसमें आपको instant personal loan मिलता है। इसमें आपका जो डॉक्यूमेंट है वो आपका पैन कार्ड और आधार कार्ड होना चाहिए। पैन कार्ड आधार कार्ड है तो आप लोन इस एप्लीकेशन से ले सकते हैं। तो इसको पहले सबसे पहले आप क्या करेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे एप्लीकेशन को प्ले स्टोर में, प्ले स्टोर पर आकर, ठीक है। और उसके बाद ओपन पे क्लिक करके एप्लीकेशन को यहाँ से ओपन करेंगे, अलाउ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा नीचे गेट स्टार्टेड का, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे जो आपका मोबाइल नंबर है, और मोबाइल नंबर डाल के सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। एक ओटीपी आपको सेंड किया गया है, ओटीपी यहाँ पर डालेंगे, प्रोसीड करेंगे, आपका यहाँ पर अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा बैंक अकाउंट सेलेक्ट करने का। तो अगर आप बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना चाहते हैं तो बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर जो आपको यहाँ पर बैक कर देना है बैंक अकाउंट अगर आप सिलेक्ट नहीं करना चाहते हैं तो। अब उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा कंप्लीट योर केवाईसी का, ठीक है, यानी कि आपको केवाईसी कंप्लीट करने के लिए कहा जाएगा। तो आपको एक बार यहाँ पर जो है बैक का ऑप्शन मिलेगा ऊपर में, आपको फिर से बैक कर देना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा आई डोंट वांट बेनिफिट्स, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है।
अब उसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर में ऑप्शन मिलेगा स्किप का, स्किप पे क्लिक करना है। स्किप पे क्लिक करने के बाद व्हाइल यूजिंग द app पे क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर से आपको इसको कट कर देना है, ठीक है। अब देखिए एप्लीकेशन में आप लॉगिन हो जाएंगे। अब आपको यहाँ पर देखिए मैं आपको दोनों टाइप का जो लोन आपको दिया जाता है उसके बारे में आपको पहले बताता हूँ। पहले आपका यहाँ पर जो है दो लाख रुपये तक का लोन दिया जाता है, ठीक है, mobikwik की तरफ से, जो कि मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे mobikwik से आपको दो लाख रुपये तक का ईजी ई एम आई पर लोन मिलता है, ठीक है। एंड सेकंड नंबर यहाँ पर आपको mobikwik पे लेटर जो होता है वो भी आपको दिया जाता है, वो नीचे मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे यहाँ पर आपको साठ हज़ार रुपये तक का लिमिट दिया जाता है, ठीक है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है जीप का, जीप के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर बताया जाता है कि आप mobikwik से साठ हज़ार रुपये तक का लिमिट ले सकते हैं जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर। जी हाँ, जीरो परसेंट इंटरेस्ट आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, लाइव में आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप साठ हज़ार रुपये का लिमिट लेंगे जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर, यानी कि एक भी रुपया आपको इंटरेस्ट नहीं देना होगा। तो जो भी आपको लेना है, अगर आपको mobikwik से personal loan लेना है तो इसके लिए आपको यहाँ पर ऊपर में ऑप्शन मिलेगा लोन्स का। लोन्स के ऊपर आप क्लिक करके यहाँ पर आप mobikwik से personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप mobikwik से पे लेटर का यूज़ करना चाहते हैं, अब ये पे लेटर क्या होता है वो भी मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। पे लेटर में जो आपको लिमिट मिलेगा वो आपको यहाँ पर बैलेंस में देखने को मिल जाएगा, जिस बैलेंस को आप बैंक में भी निकाल सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है वॉलेट टू बैंक ट्रांसफ़र, इस पर क्लिक करके आप पे लेटर के अमाउंट को बैंक में भी निकाल सकते हैं। एंड सेकंड नंबर, आप अपने पे लेटर के अमाउंट को मर्चेंट अकाउंट पर मर्चेंट क्यूआर पर स्कैन करके, जैसे कि दुकान वगैरह में स्कैन करके भी यूज़ कर सकते हैं। एंड आपका जो लोन अमाउंट रहता है उसको आप डायरेक्टली यहाँ पर बैंक में इंस्टेंट ले सकते हैं। तो जो भी आपको बेस्ट लगे, अगर आपको जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर लोन चाहिए तो आपको जीप का जो ऑप्शन मिल रहा है, जीप के ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा क्लेम योर ऑफर का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद अलाउ पे क्लिक करना है। उसके बाद फिर से आपको अलाउ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर दो सेकंड का आपको वेट करना है। अब आपको देखिए इस पेज में आप आ जाएंगे। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा पैन कार्ड नंबर का, आपको पैन कार्ड नंबर डाल देना है। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डाल देना है। एक ईमेल आईडी आपको यहाँ पर डाल देना है। खाली बॉक्स को आपको टिक कर देना है, ठीक है। और टिक करने के बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पर कंटिन्यू का, कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैं पूरा डिटेल्स डाल लेता हूँ। अब आप पैन कार्ड डिटेल्स डालेंगे, आपका यहाँ पर पूरा डिटेल्स आ जाएगा। नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा यस इट्स मी का, यस इट्स मी के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज आ जाएगा और आपको यहाँ पर एक क्रेडिट लिमिट दिया जाएगा, जो कि आपको मैंने बताया था साठ हज़ार रुपये तक का लिमिट दिया जाता है। तो यहाँ पर मैंने जो पैन कार्ड डिटेल्स डाला था उस पर मुझे तीन हज़ार रुपये का लिमिट मिल रहा है जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर, यानी कि तीन हज़ार रुपये का लिमिट मैं अभी यहाँ पर जो है mobikwik से ले सकता हूँ जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर। और ये जो लिमिट है वो चौबीस घंटे के अंदर activate हो जाएगा, इसमें मुझे कोई भी इंटरेस्ट नहीं देना होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिल जाता है एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू का। अब ये देखिए ये जो लिमिट मिलता है वो आपके डिटेल्स पर मिलता है, ये आपको कितना मिलेगा ये बता पाना मुश्किल है।
नीचे आपको ऑप्शन मिलता है एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू का, एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का, कंटिन्यू पे क्लिक करके आपको एप्लीकेशन को सबमिट कर देना है और उसके बाद 24 घंटे के अंदर आपका लिमिट कभी भी activate हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है।
अब आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा और 24 घंटे के अंदर आपका जो लिमिट है वो आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको माई बैलेंस का जो सेक्शन रहता है, यहाँ पर आपका बैलेंस देखने को मिल जाएगा जो आपको लिमिट मिला है, उसको आप स्कैन करके यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप लिमिट को बैंक में लेना चाहते हैं तो बैंक में लेने के लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है वॉलेट टू बैंक ट्रांसफ़र का, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका पूरा डिटेल्स डालकर आप अपने बैंक अकाउंट में भी पैसे को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा beneficiary name, account number, IFSC code और कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। आपको जो भी लिमिट मिला है वो लिमिट आप डायरेक्टली बैंक में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे कि मुझे तीन हज़ार रुपये का लिमिट मिला था, तीन हज़ार रुपये का लिमिट मैं आप यहाँ पर जो है बैंक में डायरेक्टली ट्रांसफ़र कर सकता हूँ, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर अगर आपको जो है लिमिट नहीं लेना है, आपको डायरेक्टली लोन लेना है, तो आप लोन्स पे क्लिक करके भी लोन्स के लिए Apply कर सकते हैं, लोन्स ले सकते हैं। तो आपको जो भी बेस्ट लगे वो आपको यहाँ पर जो है कर सकते हैं। आप गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे, अलाउ पे क्लिक करेंगे और उसके बाद आप अपना पूरा केवाईसी कंप्लीट करके भी लोन यहाँ से ले सकते हैं। तो जो भी आपको बेस्ट लगे वो आपको यहाँ पर जो है mobikwik से आप दो टाइप का लोन ले सकते हैं। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।